हिंगनघाट तालुका के अलीपुर के पास पुलगांव के भारत नागपाल के टिप्पर को रेती घाट कानोली कातरे के पास केबिन वायरिंग को अचानक शॉर्ट सर्किट से आग लग गई, जिससे परिसर में खलबली मची। चालक ने आग बुझाने की कोशिश की, लेकिन आग नहीं बुझी। तब उसने केबिन से छलांग लगा के अपनी जान बचाई। गांव में हाईवे सड़क निर्माण काम प्रगति पथ पे है और वहां से आग बुझाने पानी के दो टैंकर बुलाए गए, लेकिन पानी का फोर्स कम रहने के कारण आग बुझाने में सफलता नहीं मिली। संबंधित घटना की जानकारी सरपंच नितिन चंदन खेड़े को मिली, तब उन्होंने मौके पर जाकर पुलिस, तहसीलदार, उपविभागीय अधिकारी को फोन द्वारा सूचना दी। कुछ ही देर बाद पुलिस निरीक्षक शैलेश शेलके, पुलिस उपनिरीक्षक स्वप्निल भोजगुड़े और उनकी टीम पहुंची। साथ ही हिंगनघाट से फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची और जलते ट्रक को बुझाया गया। आग बुझने तक पूरा टिप्पर आग की लपटों में घिर गया था। टिप्पर के टायर जलकर राख हो गए, लेकिन टिप्पर की डीजल टैंक नहीं फूटी, इसलिए कोई बड़ी घटना नहीं हुई। किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। पुलिस ने मौके पर जाकर घटना को दर्ज किया है। हिंगनघाट से रवि एनुरकर की रिपोर्ट INBCN NEWS के लिए।